दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं घरेलू bijli bill mafi yojana को लेकर। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि इसके पहले भी माफ़ी चल रही थी, लेकिन वो नलकूपों के लिए यानी कि जो बोरिंग वाले कनेक्शन होते हैं उसके लिए थी, घरेलू बिजली बिल के लिए नहीं थी। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अब घरेलू bijli bill mafi yojana को भी शुरू किया गया है, इसे मार्च में ही हाल ही में भी शुरू किया गया है। तो दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि घरेलू बिजली बिल पर 100% surcharge mafi yojana शुरू की गई है, यानी कि आपका जो भी बकाया बिजली बिल होगा और उस पर जो सरचार्ज जोड़ा गया होगा वो अब 100% माफ़ हो जाएगा। तो दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले आपको अपना सरचार्ज देख लेना होगा कि कितना आपका सरचार्ज बना है। तो दोस्तों, उसके लिए हम चलेंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। उससे पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल बटन को प्रेस करें, ताकि हम जब भी कोई इसी प्रकार की लेटेस्ट वीडियो लेकर आएँ तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। तो हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर यहाँ पर दिया हुआ U P P C L M power dot in, ये इसकी आधिकारिक वेबसाइट है। इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आप अपना सरचार्ज देखेंगे जो कि माफ़ किया जाएगा। तो सरचार्ज देखने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा, बिल भुगतान यानी बिल देखें, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से एक पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर देना होगा और ये इमेज वेरिफिकेशन जो कैप्चा में दिया हुआ है इसे यहाँ पर डालकर सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जब आप सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे आपके सामने इस प्रकार से आपका बिजली बिल दिखाई देगा। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ ऊपर ही आपका बकाया बिजली बिल दिखाई देगा, दिख रहा होगा इक्कीस हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये और यहाँ पर भी दिख रहा है नेट पेएबल इक्कीस हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये। अब सरचार्ज देखने के लिए आपको एक, एक ऑप्शन मिलेगा व्यू प्रिंट बिल, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक नया पेज खुल जाएगा। आपको नीचे आना है। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं, हम इसको जूम कर देंगे। अभी देख सकते हैं यहाँ पर इनका जो सरचार्ज जुड़ा है वो जुड़ा है सात हज़ार पाँच सौ इक्यासी रुपये। ये इनका पिछले वर्ष का यानी पहले का इनका ये सरचार्ज जुड़ा है और जो नए इस समय का इनका टोटल सरचार्ज है इनके बिल पर वो है आठ हज़ार सात सौ सत्तर रुपये, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। तो दोस्तों, और इनका जो बकाया बिल था वो था बारह हज़ार सात सौ सात रुपये और टोटल मिलाकर इनका हुआ इक्कीस हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये। तो दोस्तों, इतना तो इनका सरचार्ज हुआ, यानी कि अब इनका आठ हज़ार सात सौ सत्तर रुपये सरचार्ज माफ़ हो जाएगा इस योजना के अंतर्गत। तो दोस्तों, माफ़ी के लिए क्या करना होगा, आपको फिर से बैक कर देना है इस वेबसाइट को, वापस जाना है वहीं पर। यहाँ पर आने के बाद आपके सामने एक पेज हाईलाइट हो रहा होगा, ये वाला ऑप्शन। इस वाले ऑप्शन में आपको क्या करना है, यहाँ पर दिख रहा होगा ओ टी एस भुगतान रसीद। दोस्तों, ये ओ टी एस के अंतर्गत ही आपका बिल माफ़ हो रहा है, तो आपको इसी पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना बारह अंकों का अकाउंट नंबर डाल देना है और उसके बाद अपना कैप्चा डालकर सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने यहाँ पर आपका बिजली का बिल दिखाई देगा, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर जो टोटल बिल दिख रहा है वो इक्कीस हज़ार आठ सौ उन्नीस रुपये, जो कि अभी हमने पीछे देखा था इनका।
इसके बाद अब इनका जो इसमें सरचार्ज जो हमने भी आपको बताया था वो था आठ हज़ार सात सौ सत्तर रुपये, जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये वाला। और इसके बाद जो इनको टोटल अमाउंट देना है वो इनका पड़ेगा तेरह हज़ार अड़तालीस रुपये, यानी कि इनका सत्तासी सौ रुपये छूट चुका है और तेरह सौ रुपये इनको पे करना है। तो दोस्तों अब ये कैसे देना होगा और ये यहाँ पर दो क्या दिख रहे हैं, दो जगह पे ये पैसा क्यों दिख रहा है, तो इसका हम आपको कारण बता दें। यहाँ पर जो चार हज़ार छत्तीस रुपये ये दिख रहा है और यहाँ पर दिख रहा है O T S registration amount तीस परसेंट। तो दोस्तों इसे आपको रजिस्ट्रेशन के तौर पर ही जमा कर देना, यानी पहली किस्त आपकी है ये चार हज़ार छत्तीस रुपये आपको पहली किस्त के हिसाब से जो आपका रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, ये रजिस्ट्रेशन यानी कि ये जो बिल आप जमा करेंगे चार हज़ार छत्तीस रुपये और जो आपका बिल दिखेगा इसी प्रकार से, वो या तो आप सिर्फ अपने विद्युत खंड पर जाकर जमा कर सकते हैं या फिर आप किसी जनसेवा केंद्र पर जाएं और वहां पर जाकर इसे जमा कर सकते हैं। इसे अपने मोबाइल फ़ोन से नहीं जमा कर सकते हैं, इसके लिए आपको जनसेवा केंद्र पर ही जाना पड़ेगा। और जो यहाँ पर ये नीचे बिल दिख रहा है नौ हज़ार बारह रुपये, ये उसके बाद में इकतीस मार्च तक इनको जमा करना है, यानी कि दोस्तों ये मार्च में ही छूट मिलती है। और यहाँ पर जो ये चार हज़ार छत्तीस रुपये है ये इन्हें पंद्रह मार्च के अंदर जमा करना है और जो बाकी का बकाया जो बिल बचेगा वो इकतीस मार्च तक जमा कर देना है। तो दोस्तों ये ऑफ़र सीमित समय समय के लिए है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना बिजली बिल की छूट को देख सकते हैं और उसे जमा कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे एक लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस योजना का लाभ ले सकें। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।